नमस्कार, clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। यूपी सरकार के इस फैसले से पूर्वांचल के बीस हजार युवाओं को मिलेगा रोजगार। पूर्वांचल के अठारह कंपनियां पच्चीस सौ इक्कीस दशमलव तीन छह करोड़ रुपए निवेश करेगी। इसके लिए uttar pradesh राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण वाराणसी से करार हो गया है। सबसे ज्यादा निवेश वाराणसी, लखनऊ, मिर्जापुर और चंदौली में होगा। इससे पूर्वांचल सहित प्रदेश के बीस हजार सात सौ तिरानवे युवाओं को रोजगार मिलेगा। uttar pradesh सरकार दस, ग्यारह और बारह फरवरी दो हजार तेईस को लखनऊ में अंतर्राष्ट्रीय इन्वेस्टर समिट का आयोजन कर रही है। इसमें पूर्वांचल के निवेशक भी हिस्सा लेंगे। काशी की कंपनी मेसर्स इंडियन कॉर्पोरेशन ने वाराणसी व लखनऊ में दो हजार करोड़ रुपए के निवेश का फैसला किया है। UP Board 10वीं और 12वीं का टाइम टेबल जल्द होगा जारी। uttar pradesh माध्यमिक शिक्षा परिषद जल्द ही कक्षा 10वीं 12वीं की परीक्षा डेट शीट जारी कर सकता है। छात्र जो भी इस परीक्षा के लिए शामिल हो रहे हैं वो यूपी एमएसपी की आधिकारिक वेबसाइट U P M S P dot edu dot in पर जाकर परीक्षा की डेट शीट चेक कर सकते हैं। हालांकि अभी तक यूपी एमएसपी ने UP Board date sheet जारी करने की तारीख की घोषणा नहीं की है, लेकिन इसके जल्द ही उपलब्ध होने की उम्मीद है। Mahakumbh में पर्यटन योजनाओं पर दो सौ चार करोड़ रुपए का निवेश। Mahakumbh 2025 को अविस्मरणीय बनाने की कोशिशों के बीच पर्यटन विकास की योजनाओं पर दो सौ चार करोड़ रुपए के निवेश के लिए करार हुआ है। इसमें रिजॉर्ट, हेरिटेज होटल समेत दर्जन भर परियोजनाएं शामिल हैं। Mahakumbh के निमित्त पर्यटन उद्योग के प्रति कंपनियों के बढ़ते रुझान से उत्साहित होकर पर्यटन विभाग ने इको टूरिज्म की इकाइयों पर भी काम करना शुरू कर दिया है। संगम नगरी में दो साल बाद होने वाले Mahakumbh के पर्यटन की योजनाएं आकार लेने लगी है। पर्यटन विभाग ने खास तौर से होटल इंडस्ट्रीज को लुभावनी योजनाओं से जोड़ने की कोशिश की है। अब ग्रामीण क्षेत्र में भी युवाओं के सपने होंगे साकार। मेरठ की ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा की अलग का अलग ही नजारा देखने को मिल रहा है, जहां पहले युवाओं को कंपटीशन सहित अन्य प्रकार की तैयारियों के लिए शहर जाना पड़ता था ताकि वह लाइब्रेरी के शांत वातावरण में तैयारी कर सके। लेकिन अब ग्रामीण क्षेत्र में ही लाइब्रेरी तैयार करवाकर युवाओं को भविष्य बनाने के लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। ग्रामीण क्षेत्र में लाइब्रेरी खोलने को लेकर सक्रियता के कार्य चल रहा है। उसी का परिणाम है कि मेरठ में लगभग तीन सौ ग्राम पंचायतों में लाइब्रेरी खुल चुकी है, जिसमें छात्र छात्राएं अध्ययन कर रही हैं। वहीं दूसरी ओर चार सौ पचास से ज्यादा ग्राम पंचायत भवनों में इस तरह की लाइब्रेरी खोलने की योजना है। uttar pradesh में शिक्षक बनने के लिए देना होगा यूपीटीईटी एग्जाम। uttar pradesh में शिक्षक बनने के लिए यूपीटीईटी एग्जाम पास होना जरूरी है। ऐसे में अभ्यर्थियों के काम की खबर यह है कि जल्द ही यूपी शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। ये नोटिफिकेशन uttar pradesh शिक्षा बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हालांकि नोटिफिकेशन कब जारी किया जाएगा इसकी अभी कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट की माने तो इसी महीने यूपीटीईटी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा।
यूपी में जमीनों की खरीद फरोख्त में फर्जीवाड़े पर लगेगी रोक। यूपी में जमीनों की खरीद फरोख्त में फर्जीवाड़े की गुंजाइश खत्म होगी। सरकार के एक शासनादेश के मुताबिक भू संपत्ति के दस्तावेज के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में अब पक्षकारों की पहचान उनकी सहमति से किए जाने के लिए आधार प्रमाणीकरण किया जाएगा। इस बारे में रजिस्ट्रीकरण अधिनियम 1908 के अधीन राज्यपाल ने अनुज्ञा प्रदान की है। स्टाम्प एवं रजिस्ट्री विभाग की प्रमुख सचिव मीना कुमारी ने शासनादेश जारी किया है कि इस शासनादेश के अनुसार दस्तावेज रजिस्ट्रीकरण की प्रक्रिया में आधार प्रमाणीकरण के लिए पक्षकारों की सहमति प्राप्त करने की पद्धति महानिरीक्षक निबंधन द्वारा स्थापित की जाएगी। यूपी में नए सत्र से महँगी होगी पढ़ाई। नए सत्र से निजी स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई महँगी हो सकती है। स्कूल एसोसिएशन ने 1 अप्रैल 2023 से शुरू होने वाले सत्र के लिए ग्यारह दशमलव छह नौ तक फीस बढ़ाने का फैसला किया है। ये ऐसी दरें एलकेजी से लेकर बारहवीं तक लागू होगी। अनएडेड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की गुरुवार रात हुई बैठक में शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए ग्यारह दशमलव छह नौ फीसदी शुल्क बढ़ाने के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी गई है। फीस बढ़ाने की दरें स्कूल अपने स्तर से तय करेंगे। स्कूल एसोसिएशन की दलील है कि शैक्षणिक सत्र दो हज़ार अठारह उन्नीस में शासन ने पाँच फीसदी शुल्क और पाँच फीसदी स्कूल खर्च के अनुपात को जोड़कर फीस बढ़ाने का निर्णय किया था। कोरोना के बाद सभी वस्तुओं के दाम बढ़े हैं। यूपी में पंचायतों के बीच होगा गाँव की साफ सफाई पर मुकाबला। uttar pradesh में शहरी निकायों, नगर निगम, नगर पालिका परिषद व नगर पंचायतों को ही ग्रामीण इलाकों में ग्राम पंचायतों के बीच साफ सफाई को लेकर मुकाबला होगा। केंद्र सरकार की पहल पर प्रदेश में पहली दफा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण की शुरुआत की गई है। प्रदेश के पंचायती राज निदेशालय द्वारा इसकी कार्य योजना तैयार की गई है। निदेशालय के कंसल्टेंट संजय चौहान ने ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि बीती 19 नवंबर से शुरू इस अभियान के तहत गाँव में शौचालयों का प्रयोग, कचरा और तरल अपशिष्ट प्रबंधन के अलावा नालियों व गाँव की गलियों, रास्तों की सफाई, जल जमाव निस्तारण आदि मानकों पर उत्कृष्ट कार्य करने वाले पंचायतों का चयन किया जाएगा। यूपी में हर वेलनेस सेंटर से मरीजों को मिलेगा टेली कंसल्टेशन। uttar pradesh के हर हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर से बहुत ही जल्द लोगों को टेली कंसल्टेशन की सुविधा मिलने लगेगी। इसके लिए टेली मेडिसिन का दायरा तेजी से बढ़ाया जा रहा है। करीब डेढ़ महीने पहले प्रदेश में टेली मेडिसिन सुविधा का लाभ लेने वालों की संख्या दस हजार भी नहीं थी। अभी आंकड़ा तीन गुना हो चुका है। इसके अलावा हेल्थ एटीएम से भी टेली कंसल्टेशन की सुविधा शुरू की गई है। इन एटीएम से तीस प्रकार की जांचें भी की जा रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ पैक्स स्थापना दिवस समारोह में हुए शामिल। सीएम योगी आदित्यनाथ आज पीएससी स्थापना दिवस के मौके पर लखनऊ स्थित पीएससी परिसर में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने बेहतरीन काम करवाने वाले जवानों को सम्मानित किया। सीएम योगी ने अपने भाषण में कहा कि पीएससी के जवान अपने शौर्य बल के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कहा कि बेहतरीन कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए परंपरागत त्योहारों को पीएससी का काम अत्यंत सराहनीय रहा है। पीएससी अपने शौर्य पर पराक्रम के लिए जाना जाता है। न केवल यूपी के अंदर बल्कि देश के विभिन्न राज्यों में आंतरिक सुरक्षा समेत विभिन्न चुनौतियों के लिए तत्पर कार्य करता है। ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना uttar pradesh की ताजा खबरों के लिए clean news UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।